Hello students, class 11 accountancy unit 6 accounting for bills of exchange हमारा चल रहा था, जिसमें हम BILLS OF EXCHANGE के मीनिंग को हमने समझा, उसके फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक को देखा और कितने पार्टीज इन्वॉल्व होते हैं BILLS OF EXCHANGE में, ये हमने देखा। इसके बाद हमने देखा कि प्रॉमिसरी नोट क्या होता है, कितने पार्टीज इन्वॉल्व होते हैं और क्या फीचर्स एंड कैरेक्टरिस्टिक है। फिर हमने bills of exchange and promissory note के बीच में क्या डिफरेंस होता है, यह भी हमने वन बाय वन करके पॉइंट वाइज करके हमने इसको देखा। इसके बाद हमने आपको कुछ एग्जाम्पल के क्वेश्चन को सॉल्व किया। एग्जाम्पल मैंने आपको कुछ बताया जिसमें मैंने आपको किस तरीके से <clears throat> जर्नल एंट्री बनाया जाता है in the books of drawer और in the books of drawee, यानी सेलर और परचेजर के बुक में किस तरीके से हम जो ट्रांजैक्शन हो रहा है उसको हम दिखाते हैं, किस तरीके से हम जर्नल एंट्री बनाते हैं वो मैंने आपको बताया। एग्जाम्पल नंबर 1 टू 5 तक हमने कंप्लीट कर लिया है। आज हम स्टार्ट करेंगे आपका एग्जाम्पल नंबर 6 से <clears throat> और एग्जाम्पल नंबर 6 में आपका एक नया टॉपिक ऐड हो रहा है। तो ये टॉपिक है आपका when the bill is discounted from the bank, यानी जब कोई बिल बैंक से डिस्काउंट करवा लिया जाता है तो इसका जर्नल एंट्री किस तरीके से बनता है, कैसे हम इसको जर्नलाइज करते हैं, किस तरीके से हम ड्रॉअर के और ड्रॉई के बुक में या सेलर और बायर के बुक में इसको हम रिकॉर्ड करते हैं, ये चीज़ हम जानेंगे। तो यहाँ पर है when the bill is discounted from the bank. Discounted या डिस्काउंट का यहाँ पर मतलब डिस्काउंट अलाउड और डिस्काउंट रिसीव्ड से नहीं है, बल्कि बैंक में जा करके बिल के थ्रू, मतलब बिल को इनकैश करवा लेना को यहाँ पर हम डिस्काउंट कहते हैं। तो जर्नल एंट्री कैसे रिकॉर्ड करेंगे ये हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम इसके कहानी को समझते हैं, आप क्या किस तरीके से ये सब कुछ होता है पहले हम ये समझेंगे, जर्नल एंट्री बाद में तो हम रिकॉर्ड कर ही लेंगे। चलिए तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। पार्टी है यहाँ पर, यहाँ पे हो गया एक सेलर है और एक बायर है, जो कि हम पहले से करते आ रहे हैं। थोड़ी थोड़ी चीज़ें इसमें ऐड होगी, बाकी आपका जो मेन चीज़ है, एक सेलर है आपका, एक बायर है, उधार में यानी क्रेडिट सेल्स किया जाएगा, चीज़ आपका बिल्कुल वही है, बस थोड़ा थोड़ा इसमें अलग अलग टॉपिक ऐड होते जाएगा, जिससे हम जिसका जर्नल एंट्री आपको थोड़ा थोड़ा अलग अलग तरीके से बनाना होगा। तो सेलर है, इसको हम एस बोलते हैं, इसे हम बी बोलते हैं। फिलहाल इसको हम एक्स वाई करके डिनोट करेंगे। एक्स हो गया आपका सेलर और बायर को हम कहेंगे यहाँ पे वाई। नाम आपका कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे हम ऊपर में लिख देते हैं एस और यहाँ पे बायर को बी से हम लिख देते हैं। यहाँ पर जो है उधार में सेल किया गया सेलर के द्वारा, यानी एक्स के द्वारा वाई को, कितने का, <clears throat> सपोज मान लेते हैं दस हज़ार रुपये का।
किसमें सेल किया गया? क्रेडिट में, उधार में बेचा गया। अब यहाँ पर एक बिल ड्रॉ होगा, बिल ड्रॉ किया जाएगा कितने का? टेन थाउजेंड रुपीज़ का एक बिल ड्रॉ किया जाएगा। एक्स मान लीजिए इसको ड्रॉ करता है और इस पर एक मैच्योरिटी डेट भी होगा। मान लीजिए कि ये बिल जो ड्रॉ किया गया यानी सेल जिस दिन कर दिया गया, मान लीजिए पंद्रह मार्च को सेल किया गया और इसी दिन को बिल ड्रॉ किया गया पंद्रह मार्च को, और चार महीने के बाद <coughs> मैच्योरिटी डेट इसका होगा। तो पंद्रह मार्च से चार महीना आप जोड़ दीजिए, पंद्रह मार्च से पंद्रह अप्रैल, पंद्रह अप्रैल से पंद्रह मई, पंद्रह मई से पंद्रह जून, पंद्रह जून से पंद्रह जुलाई। ठीक है, <clears throat> चार महीना हो गया। देखिए first month, second month, third month और फोर्थ मंथ। मार्च से अप्रैल, अप्रैल से मई, मई से जून और जून से जुलाई, पंद्रह जुलाई तक ये हो गया। अब इसमें डेज ऑफ ग्रेस तीन दिन हम एक्स्ट्रा ऐड करते हैं, तो पंद्रह में जुलाई में आपका तीन दिन ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा आपका अट्ठारह जुलाई 2017, ये डेट ऑफ मैच्योरिटी आपका निकल करके आता है। यानी 18 जुलाई 2017 को यहाँ पर मैच्योरिटी डेट निकल के आता है। ठीक है बात, ये सब कुछ तो हम पहले से जानते हैं, नया क्या है इसमें? नया ये है कि ये जो बिल है आपका ना, ये एक लीगल डॉक्यूमेंट है। इसका कोर्ट के नज़र में यानी कानून के नज़र में इस बिल का मान्यता है, मान्य है ये। अगर आप इस बिल को ले जा करके अगर ये पैसा दस हज़ार रुपया देने से मना करता है अगर बायर, तो जाहिर सी बात है कि वो इस बिल पर लिख करके साइन किया होगा, सेलर का भी साइन है, बायर का साइन है, मान लीजिए BILLS OF EXCHANGE है, तो दोनों का इस पर साइन है। और अगर मान लीजिए कि वाई यानी बायर इस बिल का पैसा मैच्योरिटी डेट को देने से इनकार करता है तो कोर्ट केस कर सकता है सेलर बायर के ऊपर और बिल का पैसा जो है वो अल्टीमेटली ले ही लेगा ये <clears throat> court में केस करके। तो ये एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है। अब यहाँ पर क्या है कि when the bill is discounted from the bank, अब मान लीजिए कि सेलर को ये जो एक्स है इसको पैसा किस डेट को रिसीव होगा, वाई से यानी बायर से, तो 18 जुलाई 2017, दस हज़ार रुपये 18 जुलाई 2017 को रिसीव होगा। अब सेलर को कभी भी पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है, 18 जुलाई को ही पैसे की 10,000 की ज़रूरत पड़ेगी ऐसा ज़रूरी नहीं है, कभी भी पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है। हो सकता है कि इस 10,000 की ज़रूरत उसको 15 अप्रैल को पड़ जाए, 15 मई को पड़ जाए, 15 जून को पड़ जाए, कभी भी पैसे की ज़रूरत बीच में पड़ सकती है। तो इस पेपर को जो सेलर के पास है, यानी जो इसमें जो है आपका बायर साइन करके सेलर को देता है, ये पेपर यानी सेलर जो है इसको लेकर के कहाँ चला जाएगा, बैंक में।
इसको लेकर के कहाँ जाएगा, बैंक में चला जाएगा और बैंक वाले से बोलेगा कि देखिए ये तो हमारे पास एक लीगल डॉक्यूमेंट है, लीगल पेपर है, आप जो है इस बिल को क्या कर दो, डिस्काउंट कर दो, मतलब कैश में कन्वर्ट कर दो, हमको पैसे की ज़रूरत है। मान लीजिए कि आपका पंद्रह अप्रैल को ही या अप्रैल में ही ज़रूरत है पैसे की, तो कहेगा कि बैंक वाला ठीक है, हम जो है आपको इन कैश कर देते हैं, कैश में कन्वर्ट कर देते हैं, हम आपको कैश दे देते हैं, क्योंकि ये तो आपका जो बिल है एक लीगल पेपर है। तो ये जो सेलर है बिल को किस में जाकर जमा कर देगा, ये जो बिल है जिस पर साइन था पंद्रह हज़ार रुपये लिखा है और यहाँ पे एस और बी का साइन है, ये बिल कहाँ दे देगा, जाकर के बैंक में दे देगा। कितने का है, दस हज़ार का है ना, अच्छा दस हज़ार रुपये का है, बैंक में दे दिया। <clears throat> Bank वाला बोला ठीक है हम आपको पैसा दे देते हैं, लेकिन हम आपको पूरा पैसा नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे, हम आपको बोलता है बैंक वाला कि नौ हज़ार पाँच सौ रुपया ही देंगे। कितना देंगे, नौ हज़ार पाँच सौ रुपया ही हम आपको देंगे, बाकी हम आप पाँच सौ रुपया आपको नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि बैंक वाला का भी इसमें कुछ फ़ायदा होगा तभी तो बैंक इन्वॉल्व होगा। बैंक वाला बोलता है कि नौ हज़ार पाँच सौ रुपये दस हज़ार दस हज़ार का बिल्स जो है आप हमको दे दीजिए, हम आपको बदले में नौ हज़ार पाँच सौ देते हैं और पाँच सौ रुपया जो है ये हम अपने पास रख लेंगे, और यही पाँच सौ रुपये एज अ बैंक का बोल सकते हो कि क्या होगा, इंटरेस्ट होगा। बैंक का इंटरेस्ट कितना होगा यहाँ पे, पाँच सौ रुपया। सपोज मान लेते हैं कि पाँच सौ रुपया <clears throat> यहाँ पर बैंक वाला रख लिया, तो बैंक का भी फायदा हुआ इसमें। <coughs> दस हज़ार का बिल कब डिस्काउंट करवा लिया, मान लीजिए अप्रैल महीना में, अप्रैल में दे दिया, तो बोला कि ठीक है अप्रैल से मई जून जुलाई जो आपका तीन महीने का यहाँ पर होगा, इसमें क्या होगा आपका कि हम जो है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर पाँच सौ रुपया क्या हो गया ना कि ये जो है पाँच सौ रुपये यहाँ पर इसका बैंक वाले का क्या हो गया, एज ए इंटरेस्ट हो गया। कितने महीने का, तो तीन महीने का यहाँ पर, जो कि तीन महीने पहले पेमेंट कर दिया, बैंक पेमेंट कर दिया सेलर को नौ हज़ार पाँच सौ रुपया, तो ये पाँच सौ रुपये बोल सकते हो आप कि तीन महीने का इंटरेस्ट ले लिया, ये आप कह सकते हो। तो यहाँ पर बैंक को भी फ़ायदा हो गया और यहाँ पर सेलर को भी फ़ायदा हो गया कि उसको अमाउंट मिल गया। अब मैच्योरिटी डेट के दिन 18 जुलाई को बैंक वाला जो है इस बिल को प्रेजेंट करेगा वाई के सामने और दस हज़ार रुपये ले लेगा। तो देखिए बैंक वाला सेलर को दिया कितना, 9,500, और मैच्योरिटी डेट के दिन बैंक को वाई से यानी बायर से कितना रिसीव होगा, दस हज़ार रुपये रिसीव होगा। तो बीच में इन दोनों के बीच में जो पाँच सौ रुपये हुआ, ये बैंक को फ़ायदा हो गया, बैंक भी अपना इंटरेस्ट कमा लिया, बैंक भी बिजनेस करने के लिए बैठा हुआ है, ये भी एक्स भी बिजनेस करने के लिए बैठा है और यहाँ पे वाई भी बिजनेस करने के लिए बैठा है।
बैंक भी अपना यहाँ पर बिजनेस करने के लिए बैठा है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि इतने सारे लोग, ये बैंक भी यहाँ पे इन्वॉल्व हो रहा है, तो क्यों इन्वॉल्व हो रहा है भाई, हमको अपना इंटरेस्ट चाहिए, हमको अपनी कमाई करनी है, तो इसलिए बैंक भी यहाँ पे है। और ये पाँच सौ रुपये जो है ये बैंक को फ़ायदा हो गया, बैंक का यहाँ पर इंटरेस्ट बना। तो यही होता है कि डिस्काउंट करवा लेना बैंक को। हम कभी भी, अ, जैसे मैच्योरिटी डेट बहुत दिन के बाद है, दो महीना तीन महीने के बाद उतना वेट नहीं कर सकता है, तो ये जाकर के बैंक से डिस्काउंट करवा सकता है। अब इसी बात को जो है हम बस जर्नल एंट्री बना करके रिकॉर्ड करेंगे। हम एग्जाम्पल नंबर सिक्स से इस बात को समझेंगे। चलिए तो एग्जाम्पल नंबर सिक्स हम देखते हैं, इसको हटा देते हैं। बात तो आपको समझ में आ गई यहाँ पर, अब बस इसका जर्नल, इसको हम किस तरीके से बनाएंगे जर्नल एंट्री, वो हमको समझना है। एग्जाम्पल नंबर सिक्स देखिए, कहता है यहाँ पर X sold goods to Y, यहाँ पर एक्स ने सामान बेचा है किसे, वाई को, इसीलिए हम आपको एक्स वाई करके ही बताएं ताकि हमारा एग्जाम्पल और बुक का एग्जाम्पल थोड़ा मैच कर जाए, समझने में ज़्यादा आसानी हो। एक्स और वाई, दस हज़ार का यहाँ पर सामान बेचा गया। एक्स ने दस हज़ार का सामान जो है वाई को बेचा। X sold goods to Y for rupees ten thousand on fifteenth March two thousand seventeen, यहाँ पर पंद्रह मार्च को बेचा गया। ऑन the same date, या लिखता है on the same day Y accept a bill drawn upon him by X at four months for rupees ten thousand. तो यहाँ पर एक्स ने, अ, वाई के ऊपर एक बिल ड्रॉ किया, कितने का, टेन थाउजेंड रुपीज़ का। कब सामान को यहाँ पर बेचा गया, तो वही पंद्रह मार्च, चार महीने का टाइम है, ठीक है। तो प-, पंद्रह मार्च से मार्च अप्रैल, पंद्रह अप्रैल, पंद्रह मई, पंद्रह जून, कितना हो गया, एक मंथ, दो मंथ, है ना। पंद्रह मार्च, मार्च से अप्रैल, अप्रैल से मई, मई से जून, जून से जुलाई, पंद्रह जुलाई प्लस तीन दिन, तो ये हो गया आपका अट्ठारह जुलाई दो हज़ार सत्रह। ये अभी मैंने आपको बताया था। अब ये बात तो आपको क्लियर है कि <clears throat> दस हज़ार का बिल ड्रॉ किया गया वाई के ऊपर और मैच्योरिटी डेट जो है वो आपका अट्ठारह जुलाई दो हज़ार सत्रह को निकल के आया यहाँ पर। आगे लिखता है X discounted the bill on fifteenth April two thousand seventeen at eighteen percent per annum at his bank and Y made the bill on maturity.
Make journal entries in the books of both the parties. तो बोलता देखिए यहाँ पर एक्स ने डिस्काउंट करवा लिया बिल को, कब, 15 अप्रैल। अब यहाँ पर सेलर जो कि एक्स है, इसको ज़रूरत पड़ गया पैसे का दस हज़ार रुपये का, कब, इसी डेट को 15 अप्रैल को। तो ये 15 अप्रैल को एक्स जो है चला गया इस बिल को लेकर के, कहाँ चला गया, बैंक में। इस बिल को लेकर के बैंक में चला गया और डिस्काउंट करवा लिया। अब देखिए बैंक वाला एक्स को कितना पैसा देता है वो हम यहाँ पे देखते हैं। देखिए दस हज़ार का जो लेकर के चला गया यहाँ पर, अब तो बैंक वाला अपना चार्ज लेगा, कितने मंथ पहले दे दिया, देखिए तीन महीने पहले दे दिया, अप्रैल से <clears throat> मई, मई से जून, जून से जुलाई, तीन महीना पहले दे दिया। तो बैंक वाला तीन महीने का इंटरेस्ट भी रखेगा, तो दस हज़ार <clears throat> का एटीन परसेंट इंटू कितना मंथ, थ्री बाई ट्वेल्व, तो चार सौ पचास रुपये जो यहाँ पर इंटरेस्ट बैंक का बनता है। आप ये कह सकते हैं कि डिस्काउंटिंग चार्जेस हम इसे बोलेंगे, लेकिन बैंक का इंटरेस्ट कितना बनता है, चार सौ पचास रुपया। तो बताइए कि बैंक वाला एक्स को, बैंक जो है एक्स को कितना दे देगा, दस हज़ार का है तो नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपया बैंक जो है किसको देगा, एक्स को देगा, और बदले में यहाँ पर अपना इंटरेस्ट चार सौ पचास रुपये रख लेगा। ठीक है, इसके बाद कहता है कि यहाँ पर पंद्रह कर लिया है, Y made, made the bill on maturity, लेकिन बैंक वाला जो है वो वाई से यानी बायर से किस डेट को पैसा रिसीव करेगा, तो वो मैच्योरिटी डेट, यानी यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर मैच्योरिटी डेट के दिन बैंक को पैसा मिलेगा, कितना, टेन थाउजेंड रुपीस मिलेगा। कौन देगा, वाई दे देगा। तो बैंक के पास आ जाएगा अठारह जुलाई को दस हज़ार रुपया, और अभी यानी पंद्रह अप्रैल को बैंक जो है कितना पैसा दे दिया है, अ, यहाँ पर एक्स को नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये यहाँ पे दे दिया है। ठीक है बात। तो अब इसका जनरल एंट्री हम आपको बताते हैं कैसे रिकॉर्ड होगा। सबसे पहले यहाँ पर दोनों के बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या बनाएंगे, जर्नल ऑफ एक्स यानी सेलर और जर्नल ऑफ वाई यानी बायर, दोनों के बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या होंगे। सबसे पहले क्या हुआ, सामान बेचा गया पंद्रह मार्च को, तो यहाँ पर लिखते हैं 2017 फर्स्ट मार्च सामान बेचा गया, किसे बेचा गया, वाई को। तो यहाँ पे जर्नल एंट्री बनेगा वाई टू सेल्स अकाउंट। कितने का सामान बेचा गया, दस हज़ार का सामान बेचा गया। अभी नॉर्मल जर्नल एंट्री, अभी बिल कहाँ ड्रॉ हुआ, अभी बिल तो ड्रॉ ही नहीं हुआ है, अभी तो सामान सिर्फ बेचा गया है। इसने सामान बेचा, इसने सामान परचेज किया, तो यहाँ पर डेट लिख लिए 2017, ये बनाएगा अपना, आ, कितना, एक मार्च नहीं है, पंद्रह मार्च है। पंद्रह मार्च को जो आपका परचेजर है, बायर है वाई, ये जर्नल एंट्री बनाएगा, purchase account debit to X कितना, टेन थाउजेंड रुपीज। यहां पर सामान बेचा गया, सामान खरीदा गया, एकदम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। ये हुआ। अभी तो हम लोग जो है BILLS OF EXCHANGE की बात ही नहीं कर रहे, ये तो आपका नॉर्मल जर्नल एंट्री है जो यहाँ पर बनता है। अब पंद्रह मार्च को ही सेम डेट को क्या होगा, बिल ड्रॉ किया जाएगा। देखिए बच्चे, बिल ड्रॉ करेंगे, बिल बनेगा तभी तो बैंक से जाकर डिस्काउंट करवाएगा। तो सबसे पहले सामान बेचा जाएगा और बिल को जो है वो ड्रॉ किया जाएगा। अब ड्रॉ करेगा बिल, तो ये बिल जो ड्रॉ होगा पंद्रह मार्च को एक्स के लिए एसेट हो जाएगा, तो ये होगा आपका बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट करेंगे हम यहाँ पे। तो यहाँ पर इसके लिए एसेट हो गया। अब हम बिल्स रिसीवेबल पूरा नहीं लिखेंगे, बी आर लिखेंगे। देखिए तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, जैसे ही बिल ड्रॉ होगा तो यहाँ पर सेलर के को ये बिल का पैसा रिसीव होगा फ्यूचर में, इसीलिए ये जो है बिल्स रिसीवेबल इसके लिए हुआ एसेट हुआ, और एसेट बढ़ता है तो डेबिट होता है। ये बिल का अमाउंट कौन चुकाएगा यहाँ पर, तो वाई, इसीलिए bills receivable account debit to Y. कितने का, टेन थाउजेंड। अभी आप ये दिमाग में मत लाइएगा कि डिस्काउंट वगैरह, पहले बिल दस हज़ार का ड्रॉ तो हो तभी तो ये बिल लेकर के बैंक जाएगा ना सेलर। तो अभी पहले तो ये बिल, ये बिल ही तो पहले बनेगा, बिल बनेगा तब तो ये बैंक सेलर लेकर इसको जाएगा डिस्काउंट करवाने। तो पहले दस हज़ार का बिल आपको बनाना है, यहाँ पे बिल ड्रॉ किया गया। अब ये एंट्री क्या बनाएगा, तो सेम बिल, ये वाला बिल जो सेलर के लिए एसेट है वो सेम बिल यहाँ पर बायर के लिए क्या होगा, लायबिलिटीज होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे bills payable account credit, asset बढ़ता है तो डेबिट और लायबिलिटी बढ़ता है तो क्रेडिट। यहाँ पे हम क्रेडिट कर देंगे कितना, टेन थाउजेंड रुपीज़। इसे पे किया जाएगा एक्स को, तो यहाँ पर सेलर को, तो एक्स टू यहाँ पर हो जाएगा बिल्स पेबल, रुपीज़ टेन थाउजेंड। ये तो हम लोग पहले भी करते आ रहे थे, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल ड्रॉ किया गया। अब किस डेट को जो है वो सेलर, ये सेलर को पैसे की ज़रूरत पड़ी और कब ये लेकर के गया बैंक में, तो ये जो सेलर है वो पंद्रह अप्रैल, जैसा कि आपका क्वेश्चन में दिया हुआ है, पंद्रह अप्रैल को ज़रूरत पड़ा इसको पैसे की। और ये तो जो सेलर है वाई के पास जा नहीं सकता है क्योंकि मैच्योरिटी डेट किस, किस डेट को है, तो मैच्योरिटी डेट जो है आपका अठारह जुलाई दो हज़ार सत्रह को है। इससे पहले पैसा नहीं मांग सकता है सेलर बायर से।
ठीक है, इससे पहले पैसा नहीं मांग सकता है। जो भी अमाउंट है बिल के ऊपर वो मैच्योरिटी डेट से पहले मांगने का हकदार नहीं है। तो अब फिर इसको पैसे की ज़रूरत है, ये क्या करेगा अब? तो ये कर सकता है कि ये जो डॉक्यूमेंट है ना, ये एक लीगल डॉक्यूमेंट है, ये लेकर के चला जाएगा बैंक में। बैंक वाला का भी फ़ायदा आप देखिए यहाँ पर कैसे कमाएगा, बोलेगा कि हम आपको पैसा दे देंगे लेकिन हम अपना कुछ इंटरेस्ट लेंगे यहाँ पर। तो सेलर के बुक्स ऑफ अकाउंट में ये किस डेट को लेकर के गया बैंक में, ये जो सेलर है एक्स, ये किस डेट को लेकर गया, तो 15 अप्रैल को लेकर के गया बैंक में। तो यहाँ पर क्या हम डेट डालेंगे, 15 अप्रैल हम यहाँ पे जो है डेट डालेंगे। बताइए ये बिल जो है डेबिट किए थे, एसेट बढ़ा था, अब एसेट घट जाएगा क्योंकि ये जो बिल है ये बैंक में ये दे देगा। तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट क्रेडिट हम यहाँ पे कर देंगे, कोई दिक्कत। यहाँ डेबिट था, अब ये दे देगा बिल्स किसको, बैंक में चला जाएगा ये, तो ये एसेट कम हो गया क्योंकि ये बिल चला गया बैंक में। तो जब आया था हाथ में तो एसेट बढ़ा था डेबिट, अब ये चला जाएगा बैंक में तो एसेट कम हो जाएगा बिल्स रिसीवेबल, इसीलिए हम इसको कर देंगे क्रेडिट। कितने का बिल है, दस हज़ार रुपये का, ठीक है। अब सेलर के बैंक अकाउंट में पैसा आएगा तो हम करेंगे बैंक अकाउंट डेबिट, एसेट बढ़ गया, बैंक बैलेंस बढ़ गया, ठीक है, बैंक बैलेंस बढ़ गया। अच्छा, अब यहाँ पर जो है बैंक वाला क्या करेगा कि चार्ज काट लेगा, एज ए इंटरेस्ट ले लेगा, इसको हम बोलते हैं डिस्काउंटिंग चार्जेस। तो सेलर को एक नुकसान होगा कितने का, देखिए दस हज़ार का 18% के रेट से तीन महीने का इंटरेस्ट, यहाँ पर देखिए तीन महीने ना, अप्रैल से मई, मई से जून, जून से जुलाई, तीन महीने का, इसलिए थ्री बाई ट्वेल्व चार सौ पचास रुपये का यहाँ पर बैंक डिस्काउंटिंग चार्ज लेगा, यानी डिस्काउंट कराने का चार्ज लेगा। तो एक्स के लिए ये जो है, सॉरी हाँ, सेलर के लिए ये जो है वो नुकसान है, एक तरीके से एक्सपेंस है, इसीलिए हम चार सौ पचास रुपये को यहाँ पे डेबिट करेंगे और नाम देंगे हम डिस्काउंटिंग चार्जेस, नॉमिनल अकाउंट के रूल से डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, यहाँ पे हम देंगे डिस्काउंटिंग चार्जेस, थोड़ा सा हटाते हैं इसको, अकाउंट कितना चार सौ पचास रुपये, ये वाला एक्स के लिए, सेलर के लिए एक तरह से ये नुकसान हो गया चार सौ पचास रुपये का। तो बताइए एक्स के बैंक अकाउंट में, सेलर के बैंक अकाउंट में कितना पैसा आएगा, नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपया हो गया, इसको पैसा मिल गया। और जो बिल है वो कहाँ चला गया, बिल चला गया बैंक में। और पंद्रह अप्रैल को ही जो है आपका एक्स के अकाउंट में नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये इसके बैंक बैलेंस में आ गया। अब क्या होगा, अब यहाँ पर कौन सा डेट होगा, पंद्रह अप्रैल नहीं, पंद्रह अप्रैल नहीं, वाई को कब पे करना है, वाई तो अपना मैच्योरिटी डेट को पे पेमेंट करना है। वाई को क्या मतलब है, यहाँ पर सेलर जो कर रहा है कर रहा है, बिल को लेकर के बैंक में गया, वाई का कोई लाइबिलिटी बन रहा है क्या यहाँ पर, यहाँ पर बीच में कोई लाइबिलिटी इसका क्रिएट नहीं होगा। वाई बोलेगा हम, मेरा जब डेट आएगा तब हम पेमेंट करेंगे। तो इसका डेट कब आएगा, वाई के हिसाब से अट्ठारह जुलाई मैच्योरिटी डेट, तो यहाँ पे हम लिखेंगे अट्ठारह जुलाई।
अब यहाँ पर वाई पेमेंट करेगा। अब कि पेमेंट किसको करना है, जाहिर सी बात है अब वो बैंक वाले को दे देगा यहाँ पर। तो ये कैसे पेमेंट करेगा, देखिए इसकी लायबिलिटी तो ख़त्म हुई, एक्स यहाँ पर वाई की लायबिलिटी तो ख़त्म हुई, तो लायबिलिटी बढ़ा था तो क्रेडिट किए थे, लायबिलिटी ख़त्म हुआ, घटा तो डेबिट करेंगे, बिल्स पेबल को हम यहाँ पर डेबिट कर देंगे। कितने से, टेन थाउजेंड। एक्स यहाँ पर वाई को कितना पेमेंट करना है, टेन थाउजेंड करना है। डिस्काउंट वगैरह जो कराया वो एक्स कराया, जो नुकसान हुआ एक्स का हुआ यहाँ पर, इसे तो पेमेंट करना है मैच्योरिटी डेट के दिन, किसे भी पेमेंट कर दे, बैंक को पेमेंट करे, किसी थर्ड पार्टी को करे, उससे कोई मतलब नहीं है, इसका लायबिलिटी खत्म हुआ, खत्म हो गया लायबिलिटीज, बिल्स पेबल को डेबिट कर दिए। टू, इसके बैंक बैलेंस को कम हो गया, बैंक से पैसा चला गया, तो बैंक को ये क्या कर देगा, क्रेडिट कर देगा टेन थाउजेंड से। क्लियर है? तो यहाँ पर टेन थाउजेंड पेमेंट हो गया यहाँ पर। अब जर्नल एंट्री इसका बिल्कुल सेम बनेगा, चाहे ये किसी को भी पेमेंट करे, एक्स को, वाई को, जेड को, किसी भी पर्सन को, किसी भी थर्ड पार्टी को अगर पेमेंट करेगा यहाँ पर, आ, यहाँ पे, तो इसका क्या होगा, लायबिलिटी खत्म होगा। अब ए को, बी को, सी को, किसी को भी पेमेंट कर देगा, ये bills payable account debit to bank ही होगा, चाहे बैंक को पेमेंट कर रहा हो या किसी भी पार्टी को पेमेंट कर रहा हो या सेलर जिसको बोला पेमेंट करने के लिए, हर केस में इसका लायबिलिटी खत्म होगा और इसका बैंक बैलेंस कम हो जाएगा। तो bills payable account debit to bank यहाँ पे जर्नल एंट्री बनेगा। तो देखिए सेलर के बैंक अकाउंट में पैसा आया नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये और डिस्काउंटिंग चार्जेस हो गया चार सौ पचास रुपये। यहाँ पर ये बैंक कमा लिया पैसा और सेलर को हुआ नुकसान। लेकिन यहाँ पर जो बायर है वो पेमेंट पूरा टेन थाउजेंड कर देगा बैंक को, तो बैंक को कितना का फायदा हो गया, चार सौ पचास रुपये का। ये बनेगा आपका जर्नल एंट्री। तो इधर वाला बिल्कुल सेम है, इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ये डेट हो गया पंद्रह अप्रैल को पैसा मिल गया, ये जो है आपका बायर अट्ठारह जुलाई को पेमेंट कर देगा। तो <clears throat> सारा काम हो गया यहाँ पे। इस तरीके से डिस्काउंट करवाया जाता है बिल्स को बैंक में। सेलर के पास अगर मान लीजिए मैच्योरिटी डेट के दिन से पहले अगर पैसे की ज़रूरत हो गई तो वो बैंक से डिस्काउंट करवा सकता है, बदले में बैंक अपना इंटरेस्ट ले लेगा और पैसा दे देगा। जब मैच्योरिटी डेट आएगा तो बैंक जो है वो बायर से वो पैसा रिसीव कर लेगा, क्योंकि बैंक के पास एक लीगल डॉक्यूमेंट है, BILLS OF EXCHANGE है। इसके बाद हम आपको बताएंगे question number, sorry example number seven से स्टार्ट करेंगे। आज हमारा एग्जाम्पल नंबर सिक्स कंप्लीट हुआ। Thank you.